जो टिकट है वो भारतीय जनता पार्टी ने नहीं दिया, कटा। आप सोच सकते थे कि कांग्रेस से भी दावेदारी हो, लेकिन बसपा और इनेलो इस गठबंधन का प्रत्याशी ही चुना, क्यों चुना गया आपके, क्यों आपकी क्यों मंशा हुई कि यहाँ जाना चाहिए?
मैं BJP में बहुत लंबे समय तक रहा और चौदह उन्नीस में टिकट मांगे पर उन्होंने दी नहीं।
हम्म,
चौबीस में भी मांगे उन्होंने दी नहीं तो फिर दी नहीं तो फिर अब लड़ दिया।
हम्म,
क्योंकि एक योद्धा का यही धर्म होता है लड़ने का।
हम्म।
कांग्रेस की टिकट की जहाँ तक बात करें तो मैंने वहाँ पे ट्राई नहीं किया कि मैं मैं इसमें ट्राई करूँ या मैं इसको लूँ, क्योंकि कांग्रेस की विचारधारा वो विचारधारा ही नहीं है। कांग्रेस की विचारधारा ही वो है कि वो आज भी हमारा जो कश्मीर है वहाँ पे जो तीन सौ सत्तर धारा हटाई थी।
साथियों, हरियाणा प्रदेश में चुनावी माहौल पूरी तरीके से तेज है और लगातार तमाम विधानसभाओं में भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस और तमाम राजनीतिक पार्टियों की जो प्रत्याशी है उनकी भी दावेदारी है। इस वक्त मेरे साथ बहुजन समाज पार्टी और इनेलो गठबंधन के संयुक्त प्रत्याशी सोहना विधानसभा से Sundar Bhadana जी है। इनकी दावेदारी भी काफ़ी ज़्यादा मजबूत देखी जा रही है। क्या रणनीतियाँ है, किस तरीके से चुनावी मैदान में है, अगर इस विधानसभा से विधायक बनते हैं, एमएलए बनते हैं तो क्या कुछ होगा इस विधानसभा क्षेत्र की जनता के लिए, तमाम चीज़ें उनसे जानने समझने की कोशिश करेंगे। सर, बहुत बहुत स्वागत है चैनल पर।
जी, आपका भी स्वागत है।
सबसे पहले तो यही सवाल है कि आपकी इस विधानसभा में क्या मुद्दे हैं, किन मुद्दों को लेकर आप चुनावी मैदान में हैं?
देखो, हमारी ये जो विधानसभा है इसमें लगभग दो लाख नब्बे हज़ार वोट्स हैं और यहाँ पे मुद्दे ही मुद्दे हैं।
हम्म,
जैसे कहते हैं ना कि यहाँ पे सड़कों में खड्डे नहीं हैं, यहाँ खड्डों में सड़कें हैं, तो उसी हिसाब से यहाँ मुद्दे ही मुद्दे हैं। कोई ऐसा ही नहीं जो यहाँ पे यहाँ पे कोई भी ऐसी एक चीज़ नहीं है जिसके लिए हम यहाँ कह सकें कि सोहना तावड़ू में ये चीज़ हमारी डेवलप है।
हम्म,
यहाँ पे जैसे कि मैं कहना चाहूँगा एक हमारे यहाँ लेक है, दमदमा लेक।
हम्म, हम्म,
अगर सरकार चाहती तो उतना डेवलप हो वो हो सकता था, एक हब वो बन सकता था टूरिस्ट के लिए, पर ना उन्होंने इस पर कोई गौर करा, ना उन्होंने कुछ देखा।
हम्म,
उन्होंने सिर्फ यहाँ पे जो विधायक बने उन्होंने अपनी जेबें भरने का काम किया और उन्होंने ये देखा कि पैसे कैसे कमाए जाते हैं यहाँ से।
हम्म, हम्म,
उन्होंने ये नहीं देखा कि यहाँ डेवलपमेंट कैसे करी जाती है। उन्होंने समझा कि पाँच साल की जो राजनीति है, पाँच सालों के लिए उन्होंने अपनी पूरा उनका जो करियर है पॉलिटिकली वो सारा ख़त्म कर लिया।
हम्म,
तो मेरा मानना तो यही है, हम बनेंगे तो पाँच साल के लिए नहीं बनेंगे, हम तो काम करेंगे तो ऐसा काम करेंगे कि जनता नेक्स्ट टाइम हम भी कंटेस्ट करेंगे इलेक्शन तो खुद ब खुद आएगी और कहेगी कि आप लड़ो और हम आपके साथ हैं।
हम्म। आपका एक जो राजनीतिक करियर अगर हम देखें, तकरीबन एक लंबा समय आपने भारतीय जनता पार्टी में दिया, पंद्रह साल आपने दिया, और मुझे जो जानकारी मिल पाई है कि कईयों बार जो टिकट है वो भारतीय जनता पार्टी ने नहीं दिया, कटा। आप सोच सकते थे कि कांग्रेस से भी दावेदारी हो, लेकिन बसपा और इनेलो इस गठबंधन का प्रत्याशी ही चुना, क्यों चुना गया आपके, क्यों आपकी क्यों मंशा हुई कि यहाँ जाना चाहिए?
देखो, मैं BJP में बहुत लंबे समय तक रहा और चौदह उन्नीस में टिकट मांगे पर उन्होंने दी नहीं, चौबीस में भी मांगे उन्होंने दी नहीं तो फिर दी नहीं तो फिर अब लड़ दिया।
हम्म, हम्म,
क्योंकि एक योद्धा का यही धर्म होता है लड़ने का, इसलिए लड़ रहे हैं।
हम्म,
और कांग्रेस की टिकट की जहाँ तक बात करें तो मैंने वहाँ पे ट्राई नहीं किया कि मैं मैं इसमें ट्राई करूँ या मैं इसको लूँ, क्योंकि कांग्रेस की विचारधारा वो विचारधारा ही नहीं है। कांग्रेस की विचारधारा ही वो है कि वो आज भी हमारा जो कश्मीर है वहाँ पे जो 370 धारा हटाई थी वो उसका अपना चुनावी जो है उनमें उन्होंने शर्तें रखी हैं कि हमारी सरकार बनेगी तो 370 को हटवाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे। तो उनकी जो एक विचारधारा एंटी नेशनलिस्ट है वो वो देश के खिलाफ है। और देश के खिलाफ इस देश में जो हिंदू रह रहा है, चाहे मुसलमान जैसे कि कोई भी या ईसाई, इस देश के खिलाफ कोई नहीं है। सभी धर्मों के लोग इकट्ठा होकर इस देश के बारे में सोचते हैं। कांग्रेस देश के खिलाफ सोचती है।
हरियाणा प्रदेश में जो चुनाव देखा जा रहा है, दोनों राजनीतिक पार्टियां ये कह रही है कि जो चुनाव है वो सिर्फ और सिर्फ BJP और कांग्रेस के बीच है। गठबंधन जो है, जो बसपा और इन लोगों का हुआ, ये वोट कटवा के तौर पर ही देखा जाए।
देखो, यहाँ पे जो इलेक्शन चल रहा है आजकल, जो हरियाणा में इलेक्शन चल रहा है, वो बेसिकली पार्टीज़ के ऊपर नहीं, वो कैंडिडेट के ऊपर चल रहा है। क्योंकि लोकसभा के इलेक्शन में तो जो है पार्टी टिकट देखते हैं लोग, पर यहाँ पे कैंडिडेट और इन सब चीज़ों का बड़ा मुद्दों पे बड़ा चुनाव लड़ा जाता है। तो यहाँ पे मुद्दे हैं मेन जो जिस पे चुनाव लड़ा जा रहा है, पार्टी यहाँ मैटर नहीं करती। और यहाँ पे कैंडिडेट देखे जा रहे हैं कि who is the better candidate. तो जो बेटर होगा उसको जो है यहाँ पे समर्थन मिलेगा, आशीर्वाद मिलेगा। यहाँ की जनता को बहुत ज़्यादा हमें जो आशीर्वाद दे रहे हैं और छत्तीस बिरादरी का हम पे आशीर्वाद है।
हरियाणा प्रदेश में ये छत्तीस बिरादरी वाला जो आ, मसला है, ये काफ़ी ज़्यादा अहमियत रखता है।
नहीं, अहमियत ऐसी कुछ बात नहीं है। जब आप अगर इलेक्शन में आपको लड़ना है या राजनीति में आपको रहना है तो छत्तीस बिरादरी को साथ लेके चलना चाहिए। किसी एक बिरादरी धर्म की बात नहीं करनी चाहिए। अगर आप वास्तव में स्वच्छ राजनीति आप करना चाह रहे हैं तो आपको सभी बिरादरी को साथ लेके चलना पड़ेगा।
आपने कैंडिडेट की बात की और इसके साथ साथ आपने कहा कि कैंडिडेट वाला चुनाव है, तो उस कैंडिडेट के हिसाब से अगर देखें तो गुर्जर जो प्रत्याशी है वो सभी पार्टियों ने चुनावी मैदान में उतारा है और उनके तुलनात्मक रूप से देखा जाए तो आप एक युवा प्रत्याशी के तौर पर भी दिखाई दे रहे हैं। तो आपको नहीं लगता कि ये जो गुर्जर वोट है ये वो डिवाइड होकर कहीं ना कहीं वो जीत का जो है सरताज या फिर जीत का जो मायने है वो अपने हाथों में ले पाए?
देखो, ये आपने कहा कि यहाँ पे गुजरों को सारी टिकट दे दी गई।
जी।
जब डोमिनेट यहाँ पे गुजर करता है तो सब अपनी पार्टी अपने अपने समीकरण बनाती है कि कैसे उनको सीट जीतनी है।
हम्म।
वो कास्ट के अकॉर्डिंग टिकट वितरण नहीं करते, वो वितरण करते हैं अपनी जीत के लिए, कोई भी पार्टी हो।
हम्म।
तो मेरा मानना तो यहाँ है कि इन्होंने सब अपना कुछ देख के ही यहाँ पे टिकट वितरण किया होगा। फिर उसके बाद देखते हैं कि भाई जितने प्रत्याशी हैं वो सबसे छोटा हूँ मैं, सबसे यंग मैं हूँ और सबसे डायनेमिक भी हम ही हैं, सबसे ज़्यादा काम भी हमने किए हैं पूरे क्षेत्र में, लगातार तीन सौ पैंसठ दिन चौबीस घंटे हमने काम किए हैं।
हम्म।
जितने प्रत्याशी देख रहे हैं आप जनता से जाके पूछिए कि तीन सौ पैंसठ दिन और चौबीस घंटे हम ग्राउंडेड रहे हैं और लोगों के सुख दुख में गए हैं। जो भी प्रत्याशी यहाँ घूम रहे हैं, चाहे कोई सी भी पार्टी के हैं, ये सब पच्चीस पच्चीस दिन से और मैं तो आपसे कहूँगा इनके सोशल मीडिया अकाउंट्स आप चेक करिए, पच्चीस दिन पहले से शुरुआत इनकी हुई है ग्राउंड में, और इनको कोई पता नहीं कि कौन से गांव की गलियों में क्या कहाँ टूटी हुई हैं, कहाँ पानी की समस्या है, कहाँ यूथ की, कहाँ जो है अपने शिक्षा और स्वास्थ्य का जो है ध्यान कहाँ रखना चाहिए, कहाँ लोग परेशान हैं। लोगों की परेशानियों को जब इनको नहीं पता तो ये किस मुद्दे पे वोट मांग रहे हैं, तो इनको नहीं पता। हम सारे क्षेत्र में घूमते हैं, हम घूमते हैं तो मुद्दों की पता होती है।
सोहना विधानसभा की जनता जो है वो Sundar Bhadana को क्यों वोट करे?
Sundar Bhadana को सोहना की जनता इसलिए वोट करे कि अगर मैं इनसे सबसे बेटर हूँ, मैं तो ये कहता हूँ, मेरे भाषणों में भी ये कहता हूँ, जनसभा में, रैली में ये कहता हूँ कि आपके सामने दस कैंडिडेट्स हैं, आप दस में से चूज़ करिए कि who is the better, who is educated, who is the dynamic, who is the young, जो भी इनमें सब में आपके फिट बैठता हो, किसका चाल चरित्र चेहरा अच्छा है, सब चीज़ें आप जज करिए। अभी दस दिन इलेक्शन में है, आप नौ दिन जो है इलेक्शन के बाद, नौ दिन बाद इलेक्शन है, दसवें दिन आपकी वोटिंग होगी, तीन तारीख को प्रचार बंद है, पाँच को वोटिंग होगी। मैं तो ये कहता हूँ चार तेरह आपके पास टाइम है, आप दस के दस कैंडिडेट को अच्छी तरह जज करिए और गहनता से अध्ययन और मनन करिए। आपको जो बेटर लगे, जिसका चाल चरित्र चेहरा जो आपको अच्छा लगे, जो शरीफ शरीफ हो, जो लोगों को सभी को साथ लेके चले, जो भेदभाव की राजनीति ना करे, उसको आप जो है सपोर्ट करिए।
कांग्रेस के जो शैलजा कुमारी है, इनका जो अपमान हुआ है, क्या लगता है कि दलित तबका इस मामले को लेकर कांग्रेस को वोट हमेशा से जो करता है वो छिटक कर बसपा को वोट करना शुरू कर देगा, क्या इससे फर्क पड़ेगा इस मसले से?
देखो, हमारे यहाँ पे जो है ना बसपा को हमेशा से वोट मिलता है। पिछली बार भी हम बात करें तो चालीस हज़ार वोट बसपा को मिला। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे एससी जो समाज हमारा वो कांग्रेस के साथ खड़ा है। कांग्रेस ने तो इतना दलितों के साथ जो किया है, बड़ा दंश जो है हमारे एससी समाज ने झेला है। और कांग्रेसियों ने तो ये बात करते हैं कि इनका जो है एससी समाज से बहुत इनका प्रेम है, स्नेह, ये सब झूठी ढकोसले की बातें हैं। इनका प्रेम सिर्फ दस दिनों के लिए जब चुनाव आते हैं, उसके बाद इन्होंने अशोक तंवर को लाठियों से पीटा, बहन शैलजा के बारे में बुरा भला गालियाँ दी इन्होंने। तो किस मुंह से ये कहना चाह रहे कि एससी समाज को प्यार करते हैं? ये सब झूठे ढकोसले और अपनी जो है चाल में फंसा के, ट्रैप में करके और ये एससी समाज का वोट लेना चाहते हैं। पर एससी समाज इस बात को समझ चुका है और एससी समाज का दस परसेंट वोट अगर इस बार कांग्रेस को चला जाए तो मैं कहता हूँ कि बहुत बड़ी बात होगी, दस परसेंट ही वोट उनको नहीं जाएगा।
बसपा के नेशनल कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद कल आपके पूरे के पूरे विधानसभा में चौपाल कर रहे थे, लोगों के बीच जा रहे थे, आप उनके साथ में थे, क्या महसूस किया आपने और उसके बाद जो लोगों का प्रतिसाद था वो कैसा रहा?
देखो, लोगों ने अच्छा रिस्पांस दिया हमें और Akash Anand ji is a very dynamic personality, तो उनको देख के ऐसे समाज सारा एकदम से रोड पे खड़े होकर दो दो घंटे ऐसे समाज के लोगों ने इंतज़ार किया उनके लिए। तो उनके लिए जो उनकी फ़ैन फॉलोइंग है, जो उनकी अच्छाई है, वो सारा इतना कुछ हुआ कि यहाँ पे उनका जो रोड शो था, जो उनका कार्यक्रम था, जो गांव में चौपाल की बैठकें थी, उनका सभी का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है। और लोगों ने एक मत से कहा है कि आ, हम एक तरफा जो है बसपा को वोट करेंगे और यहाँ से सोहना विधानसभा से हाथी के चुनाव चिन्ह पे इतनी ज़ोर से ज़बरदस्ती जो है आ, वो बटन दबाएंगे कि वो चंडीगढ़ तक उसकी गूंज सुनेंगे।
घोषणा पत्र तमाम राजनीतिक पार्टियों ने जारी किया है, भाजपा का है, कांग्रेस ने अपनी तमाम सात गारंटी आगे रखी है, बसपा और इनेलो गठबंधन का अपना घोषणा पत्र है। आप अगर इस विधानसभा सीट से विधायक बनते, एमएलए बनते, क्या कुछ होगा इस विधानसभा की जनता की?
देखो, वो कहते हैं कि भाई हम तुम्हें को क्या बताएं क्या हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है। तो अभी तक बाजवे कातिल में है, अभी नहीं कह सकते इन चीज़ों को, ये बहुत आगे की बातें हैं। भगवान कुछ अच्छा दिन दिखाएगा, जनता आशीर्वाद देगी, तब हम बताएंगे हम क्या कर सकते हैं। पर वैसे मेरा मन है कि यहाँ पे शिक्षा, स्वास्थ्य दो मेन मुद्दे हैं और जो हमारे यहाँ पे सोहना शहर है उसमें पानी की समस्या बहुत ज़्यादा है। बारिश का पानी पूरे शहर में भर जाता है। तो सबसे पहले बारिश के पानी की समस्या, शिक्षा, जो एक कॉलेज हमारे यहाँ पे नहीं है, तो अगर यहाँ पे कॉलेज भी खुले हुए हैं तो बहुत गाँव के अंदर जाके खुले हैं जहाँ पे कनेक्टिविटी नहीं है। तो कॉलेज की बात है, बहुत से मुद्दे तो बहुत सारे हैं, बहुत सारे काम
आप खुद युवा है, युवाओं को लेकर क्या सोचा?
युवाओं को लेकर यही है कि भाई अगर हम जनता हमें मौका देती है तो कि इंडोर स्टेडियम हम सोहना में स्थापित करेंगे, जो अभी स्टेडियम बना हुआ है इसको और भव्य बना के इसको इंडोर स्टेडियम बनाने का काम करेंगे। और बहन बेटियों के लिए जो है शिक्षा का पूरा सिस्टम यहाँ ठीक करेंगे।
जी।
हाँ जी।
तो ये तमाम चीज़ें हमने समझी है कि आखिर सोहना विधानसभा में किस तरीके से Sundar Bhadana, जो कि बहुजन समाज पार्टी और इनेलो गठबंधन के संयुक्त प्रत्याशी है, क्या कुछ होगा सोहना विधानसभा में इनके जरिए। और इसके साथ साथ भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस की अपनी दावेदारी है, गठबंधन का के जो प्रत्याशी है ये भी मजबूती से चुनाव मैदान में देखे जा रहे हैं। पूरे के पूरे मसले को लेकर आपकी राय, प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। बने रहे National Chaupal के साथ, मिलते नए वीडियो में, तब तक ले जय भीम, जय भारत।